नमस्कार दोस्तों, आज के वीडियो में हम समझेंगे CNC का कंसेप्ट। CNC से मीनिंग क्या है? Computer numerical control. तो एक ऐसा डिवाइस जिसमें हम लोग कंप्यूटर का यूज करके, न्यूमेरिक वैल्यू का यूज करके वेरियस ऑपरेशंस परफॉर्म करते हैं। वेरियस ऑपरेशन से मीनिंग जैसे ड्रिलिंग का ऑपरेशन, जैसे मिलिंग का ऑपरेशन, इस प्रकार से ऑपरेशन परफॉर्म करते हैं। साथ ही आज के लेक्चर में समझेंगे इस CNC मशीन्स के वेरियस एडवांटेजेस, क्या फायदे हैं और क्या काम करती है CNC, various functions of CNC. यहाँ पे आपके सामने एक CNC मशीन का फिगर दिया हुआ है। साथ ही में इस मशीन को कंप्लीट ऑपरेट करने के लिए जो इसकी मशीन कंट्रोल यूनिट है उसका फिगर दिया हुआ है। तो समझते हैं डिटेल में दोस्तों। सबसे पहले CNC का कंसेप्ट क्या कहता है। जैसा मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया, CNC की जो फुल नेम है वो होता है Computer Numerical Control. एक कंप्यूटर का यूज करके न्यूमेरिक वैल्यू उसमें इंसर्ट करके और उसकी सहायता से कंप्लीट मशीन को कंट्रोल करते हैं इसके अंदर। As the name indicate, unit, unit से मीन क्या है यहाँ पे कि मशीन जो है, यूनिट से मीनिंग है मशीन, जो हमारी मशीन होती है उस मशीन को कंट्रोल करना किसकी सहायता से, यहाँ पे एक कंप्यूटर की सहायता से। जैसे फॉर एग्जांपल हम बात करें तो हमारे घर में जिसमें भी जो भी जिन पीपल्स के पास कंप्यूटर है या जिन लोगों ने कंप्यूटर्स को ऑपरेट किया है तो वो आसानी से इस चीज को समझने की कोशिश करेंगे। जैसे सेंटर में central, central processing unit mean CPU होता है, तो हम कीबोर्ड से कोई भी चीज को वहां पे इंसर्ट करते हैं। जैसे अल्फाबेटिक कोई लेटर वहां पे किया या न्यूमेरिक कोई वैल्यू डाली हमने, तो उनको क्या प्रोसेस करता है वहां पे सीपीयू। तो कीबोर्ड की सहायता से हमने उसको इंसर्ट किया और जो वहां पे सीपीयू रहता है तो सीपीयू उसको प्रोसेस करेगा। प्रोसेस करने के बाद फाइनली हमें आउटपुट मिली। तो इसी प्रकार से वो जो कंप्यूटर है उसका यूज करके, कंप्यूटर से मीनिंग क्या है यहाँ पे, एक माइक्रो प्रोसेसर बेस्ड सिस्टम है जिसमें हम न्यूमेरिक वैल्यूज ऐड करते हैं जिसकी सहायता से, और उन न्यूमेरिक वैल्यूज के अकॉर्डिंग वेरियस ऑपरेशंस परफॉर्म करते हैं। जो बेसिक फंक्शन है इस माइक्रो प्रोसेसर बेस्ड सिस्टम का, वो सबसे पहले स्टोर करने का है, डाटा को स्टोर करने का है। फिर उसके बाद उस डाटा को प्रोसेस किया जाता है। किस पर्पज से? जो वेरियस स्लाइडिंग मोशंस होते हैं, जो स्लाइड के मोशंस हैं उसमें मशीनिंग सिस्टम में, उनको कंट्रोल करने के लिए। और जो मशीन टूल है वो वेरियस जो फंक्शन परफॉर्म करेगा उन फंक्शंस को प्रॉपरली कंट्रोल करने के लिए यहाँ पे यूज किया जाता है एक माइक्रो प्रोसेसर बेस्ड सिस्टम। यहाँ पे जो आपके सामने एक छोटा सा एग्जाम्पल दिया है, वही जो मैं ऊपर आपको बता रहा था कि यहाँ पे हमारा फॉर एग्जाम्पल सीपीयू है, जैसा इसने बताया कि process the data, store the data and process the data.
तो कंप्यूटर को लेते हैं हम एग्जांपल के तौर पर। यहाँ पे हमारा सीपीयू है, सीपीयू को हमने कमांड दी इनपुट के रूप में, तो सीपीयू यहाँ पे प्रोसेस करेगा। प्रोसेस करने के बाद आउटपुट के रूप में स्क्रीन पे शो करेगा। कुछ उसी प्रकार का इसमें होता है, जैसा यहाँ बॉटम में हम स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, इसकी मशीन कंट्रोल यूनिट है। जो भी ऑपरेशन हमें परफॉर्म करना है, मान लीजिए हमें ड्रिलिंग करनी है या हमें कोई टर्निंग करनी है, सिंपल टर्निंग करनी है या टेपर टर्निंग करनी है, तो वो वेरियस ऑपरेशंस जब हम परफॉर्म करेंगे तो न्यूमेरिक वैल्यूज ऐड करेंगे। जैसे किसी के लिए जो कोड है, मान लीजिए टर्निंग के लिए फॉर एग्जांपल बता रहा हूं आपको कि कोई कोड है जी जीरो वन है मान लीजिए, तो जी जीरो वन हमें यहां से इंसर्ट करना है। इंसर्ट करके फिर मशीन के अंदर जो हमने एज ए रॉ मटेरियल के रूप में वहां पे जिस वर्क पीस पे काम करना वो लगा देते हैं। उसके बाद कंप्लीट ये सिस्टम प्रोसेस करता है और मशीन में वहां से मटेरियल जो होगा वो पार्ट के रूप में जो ऑपरेशन परफॉर्म के लिए हमने कोड डाला था वो कंप्लीट फिर एग्जिट होगा, वो ऑपरेशन परफॉर्म होने के बाद। तो ये मेनली फायदा है, ये मेनली फंक्शन है। इससे एक्यूरेसी का लेवल बहुत हाई लेवल पे चला जाता है। जो ये computer numerical control system है, ये CNC जो है, CNC मींस जो मशीन है, उस मशीन का मेनली हार्ट होता है, मेनली ब्रेन होता है, क्योंकि सब इसी पे टिका रहता है। गलत वैल्यू वहां पे अगर ऐड हो गई, गलत वैल्यू हमारे से इंसर्ट हो गई, तो वहां पे कोई ना कोई प्रॉब्लम क्रिएट डेफिनेट होगी। अब बात करते हैं वेरियस Advatages of cnc. जो Computer Numerical Control है जिसका हम यूज कर रहे हैं, तो किस पर्पज से हमने यूज किया, उसके क्या फायदे हमें मिले। सबसे मेनली इसमें फायदा क्या हुआ, क्वालिटी इंप्रूव हुई। क्वालिटी इंप्रूव से मीनिंग है कि जो पार्ट्स बनेंगे वो हायर एक्यूरेसी के साथ बनेंगे, बहुत ही हाईली एक्यूरेसी, बहुत ही क्लोज टॉलरेंस के नियर वो पार्ट्स प्रोड्यूस होंगे। दूसरा, प्रोडक्शन का जो टाइम लगना था, जो मैनुअल्स में प्रोडक्शन का टाइम लगना था जिसमें हम काफी चीजें चेंज वेंज करते थे, तो इस तरह की प्रॉब्लम्स इसमें नहीं आती। तो रिड्यूसेस प्रोडक्शन टाइम, तो टोटल प्रोडक्शन पे जो टाइम लगना था वो टाइम कंप्लीटली कम हो जाता है। एक और बेनिफिट, जो वहां पे ऑपरेटर वर्क करता है, जो उस मशीन को ऑपरेट कर रहा है, तो इसमें क्योंकि न्यूमेरिक वैल्यूज ऐड होती है, प्रॉपर हम न्यूमेरिक वैल्यू डालेंगे तो एक्सीडेंट के चांसेस बहुत ही ज्यादा रिड्यूस हो जाते हैं। और साथ ही में जो ऑपरेटर ऑपरेट कर रहा है उसकी फटीक भी रिड्यूस हो जाती है। जैसे लेथ मशीन है, मैनुअल लेथ मशीन है, मैनुअल लेथ मशीन पे फीड भी प्रॉपर देनी पड़ती है ऑपरेटर को। साथ ही में उस ऑपरेटर को बहुत सी चीजों का ध्यान करना पड़ता है, किस चीज को प्रॉपरली टाइट रखना है, कितनी वहां पे इंसर्ट कमांड देनी है, तो वो सब मैनुअल तरीके से होता था। लेकिन इसमें तो जो कमांड है वो कोड्स के थ्रू है और कंप्यूटर की सहायता से, एक माइक्रो प्रोसेसर बेस्ड सिस्टम की सहायता से, तो आसानी से इसको हम ऑपरेट कर सकते हैं। जो पर्सन इसके प्रॉपर ट्रेंड हो जाए, ट्रेनिंग ले, तो वो आराम से इसको ऑपरेट कर सकता है। यही इसका एक डिसएडवांटेज भी होता है कि इसमें हाईली स्किल्ड पर्सन की आवश्यकता होती है। हाईली स्किल्ड पर्सन की क्यों होती है? क्योंकि इसकी कोडिंग प्रॉपर सीखनी होती है। अगर कोडिंग में गलती होगी तो मशीन पे भी प्रॉब्लम क्रिएट होगी और साथ ही में पार्ट्स भी खराब हो जाएँगे और प्रोडक्शन की जो कॉस्ट है वो डेफिनेटली इंक्रीज होगी। अगला इसमें है वेरियस functions of CNC. जो Computer Numerical Control सिस्टम हमने यूज किया तो उसके वेरियस क्या-क्या फंक्शंस हैं, क्या-क्या कार्य हैं। मेनली हम लोग इसको यूज करते हैं पार्ट्स को मैन्युफैक्चर करने के लिए। मैन्युफैक्चर से मीनिंग वेरियस ऑपरेशंस पार्ट्स पे परफॉर्म करने के लिए। मान लीजिए कोई सर्कुलर शेप की रॉड है, उस पे हमें टर्निंग का ऑपरेशन परफॉर्म करना है, ड्रिलिंग का ऑपरेशन परफॉर्म करना है, या अदर कोई फ्लैट पीस है उस पे कोई वर्क करना है, तो डिपेंड करता है किस टाइप की CNC को हम यूज कर रहे हैं। जैसे जो भी टाइप की CNC हम यूज कर रहे हैं, वहां लेथ CNC यूज कर रहे हैं, मीलिंग CNC का यूज कर रहे हैं, तो उसके अकॉर्डिंग उस पर वर्क चलता है। दूसरा मेन फंक्शन इस मशीन का क्या है, जो पार्ट्स प्रोड्यूस होंगे उनको हायर एक्यूरेसी के साथ में प्रोड्यूस करना और इंप्रूव क्वालिटी के साथ में प्रोड्यूस करना, ये मेनली फंक्शन है CNC मशीन का। मेन काम है इसका हाई एक्यूरेसी के साथ में और इंप्रूव्ड क्वालिटी के साथ में पार्ट्स को बनाना, पार्ट्स को प्रोड्यूस करना। इसका एक और मेन फंक्शन है, ये जो लॉसेज हैं उनको रिड्यूस करने के लिए भी हम CNC का यूज करते हैं, क्योंकि मैनुअल जो मशीन्स होती हैं, मैनुअल मशीन्स में लॉसेज बहुत होते हैं। लॉसेज में हम बात करें तो पार्ट्स जो है वो खराब हो गए, क्योंकि वहां पे मैनुअल कमांड है, मैनुअल फीड है। मैनुअल फीड में कभी कोई ज्यादा डेप्थ ऑफ कट लग गया तो वहां पे प्रॉब्लम्स होती हैं, तो उस तरह की प्रॉब्लम्स इसमें कंप्लीट रिड्यूस हो जाती है, तो इसलिए लॉसेज भी बहुत कम होते हैं। लास्ट है इसमें it is also used for reducing operator fatigue. इसको मेनली हम ऑपरेटर की जो फटीक है उसको रिड्यूस करने के लिए भी यूज करते हैं, क्योंकि ऑपरेटर को केवल अगर वो यहाँ पे कंप्लीट कोडिंग जानता है तो केवल उसको कोड्स इंसर्ट करने हैं, इसके अलावा उसको कोई भी वर्क नहीं करना। सब कंप्यूटर वर्क करता है, micro processor based system work करता है। जैसे हम इसमें कोड इंसर्ट करते हैं तो वो प्रोसेस होते हैं कंप्यूटर के थ्रू, और प्रोसेस होने के बाद फाइनली फिर हमें आउटपुट के रूप में हायर एक्यूरेसी के साथ में, हायर क्वालिटी के साथ में प्रोडक्ट मिलता है। तो ये था दोस्तों आज का हमारा वीडियो, जिसमें हमने समझा CNC का बेसिक कंसेप्ट क्या है, क्या एडवांटेजेस है CNC मशीन के और various functions of CNC. Thank you दोस्तों।